तो ठीक है दोस्तों Coolpad eight two nine eight I zero zero उसे हम आज update करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप मॉडल कंफर्म कर लीजिए, उसके बाद ही अप्लाई कीजिए इसमें। और सबसे ज़रूरी बात, चलते वीडियो में आपको सारे प्रॉब्लम जो है इसमें बताते जाऊंगा, उसकी वजह से आप इसे update क्यों करना चाहते हैं। तो इस वीडियो को पूरा पूरा देखिए, उसके बाद ही अपने मोबाइल में अप्लाई कीजिए, क्योंकि बीच में कुछ ना छूट ना जाए। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं कंप्यूटर पर।
ठीक है दोस्तों, तीन फर्मवेयर, तीन फोल्डर जो आपको नज़र आ रहा है, एक फर्मवेयर है, एक टूल्स है और ड्राइवर है। ये तीनों तीन चीज़ की लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहीं से आप इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारे पास जो फ़ोन है वर्जन आपने देखा होगा, उसी वर्जन की ये फर्मवेयर है। तो सबसे पहले ड्राइवर INSTALL करते हैं। तो 32 बाइट, अगर आपका पीसी 32 बाइट का है तो 32 बाइट INSTALL कीजिए, या 64 है तो 64, ज़्यादातर थर्टी टू, 32 बाइट का ही रहते हैं। तो 32 बाइट इसे INSTALL कीजिए। किस तरह से करेंगे, डबल क्लिक करके यहाँ से नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहिए। मैंने ऑलरेडी INSTALL किया इसलिए मैं दोबारा इसे नहीं करूँगा। अगर आपको जानना हो किस तरह से INSTALL है, सिंपली ये डबल क्लिक करके इसे INSTALL नाउ INSTALL नाउ कर दीजिए। अगर फिर भी समझना है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है how to install driver, उसे देख सकते हैं और इसे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ड्राइवर की बात हो चुकी है, टूल्स है तो टूल्स भी सिंपली आपको एक आइकॉन मिल जाएगा, flash टूल, उसे डबल क्लिक करके ओपन कीजिए। नाउ इसे हम बंद कर देते हैं, इसे ओके कर देते हैं। ठीक है, यहाँ आपको टूल्स इस तरह से कुछ ओपन होगा। यहाँ आपको कार्टर लोडिंग पर क्लिक करना है। वहाँ से डेस्कटॉप पर हमने जहाँ फर्मवेयर हमने डाउनलोड करके रखा है Coolpad Note 3, वहाँ इसे ओपन करेंगे। फर्मवेयर, फर्मवेयर के अंदर आपको एक एस एस कार्टर फाइल मिल जाएगा, इसे ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद आपकी फाइल जो सारी सारी यहाँ आ जाएगी। उसके बाद सिंपली यहाँ से firmware Upgrade कीजिए। देखिए गलती से भी फॉर्म format ऑल और डाउनलोड मत कीजिए, firmware Upgrade कर दीजिए और यहाँ से सिंपली डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, अब आप अपना मोबाइल बंद कर सक बंद करने के बाद, जैसे मैं बंद कर रहा हूँ अभी मोबाइल, मोबाइल बंद करने के बाद आप उसे कनेक्ट कर दीजिए। ठीक है, तो मेरा ड्राइवर ऑलरेडी INSTALL है इसलिए ये तुरंत ही कनेक्ट हो जाएगा, एक्सेप्ट भी हो जाएगा। आपका INSTALL नहीं होगा तो एक आधे मिनट के बाद, 30 सेकंड के बाद INSTALL होने के बाद अपने आप ही वो टूल्स जो है एक्सेप्ट कर लेगा। देखिए यहाँ तुरंत एक्सेप्ट हो चुका है और format हो चुका है। अब ये flashing प्रोसेस उसकी शुरू हो चुकी है। तो दोस्तों चलो ये जानते हैं कि किस वजह से आप इसे update करना चाहते हैं। तो फर्स्ट update, फर्स्ट पहला रीज़न जो है सबसे इम्पोर्टेंट रीज़न है कि unfortunately एरर आपके मोबाइल की स्क्रीन पर शायद आती हो, जैसे unfortunately ऐप्स, unfortunately कैमरा वगैरह, जो unfortunately कोई भी ऐप्स आप उसे ओके करते हैं दोबारा आ जाती है, ओके करते हैं तो वापस दोबारा आ जाती है। तो उस सिस्टम वो जो करप्ट हो जाती है उसको आप इसी तरह इस ट्रिक से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। दूसरी खास इंपॉर्टेंट बात है कि कभी-कभी एप्लीकेशन ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाती है, कभी-कभी थर्ड पार्टी की एप्लीकेशन आप अब नेट वाईफाई ऑन कर दे तो अपने आप ही डाउनलोड हो जाती है। आप उसे अनइंस्टॉल करेंगे फिर भी वो इंस्टॉल हो जाती है। आप उसे hard reset मोबाइल करेंगे, reset मारेंगे फिर भी वो नहीं हटेगी, वो सिस्टम के अंदर एक वायरस बन जाती है। तो उसको रिमूव करने के लिए ये ट्रिक आपको यूज़ करनी होगी। तो तीसरी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि कभी-कभी वाईफाई डाटा ऑन हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, तो कभी आप बंद करके रख देते फ़ोन, देखेंगे तो दोबारा फ़ोन अपना चेक करेंगे तो वाईफाई ऑन हो जाता होगा, डाटा ऑन हो जाता होगा, तो उसी वजह से आपका डाटा जो है इम्प्टी हो जाता है। तो ये ये सारी चीज़ है। और एक ख़ास इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कभी-कभी hang on logo यानी कूलपैड लिखा हुआ लोगो आप, आपका रुक जाता होगा फ़ोन, तो आप चाहे जितनी भी कोशिश कर लो वो आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो वो चीज़ भी इसी ट्रिक से सॉल्व होती है। तो ऐसी बहुत ही सारी चीज़ें आपको लगता है कि हाँ सॉल्व हो जाएगी, तो आप इसे यूज़फुल, बी केयरफुल, आप वर्जन एक बार कम कंफर्म कर लीजिए, उसके बाद ही आप इसे update अप्लाई कीजिए। तो अगर आपको लग रहा है कि update करना ज़रूरी है तो आपका मोबाइल अगर कम्प्लीटली ऑन हो तो सेटिंग्स में जाइए, अबाउट में जाइए, वहाँ software update का ऑप्शन रहता है, वाईफाई डाटा ऑन करके आप इसे update सिंपली कर सकते हैं। अगर आप वहाँ तक नहीं पहुँच पाते तो इस ट्रिक का इस्तेमाल कीजिए, ये आपको फुली update कर देगा फ़ोन। तो चलिए वीडियो थोड़ा स्किप कर देते हैं, स्किप। तो ठीक है दोस्तों, एक चीज़ और आपको बतानी थी कि update फुल होने के बाद आप इसे hard reset ज़रूर कीजिए। hard reset करने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि फॉर्म फर्मवेयर जो पूरी तरह से बैठ नहीं पाती सिस्टम में, तो hard reset आप एक बार करिए। यहाँ से कॉर्नर पर एक लिंक आ जाएगा how to hard reset, उस लिंक को देखिए और उस वीडियो को फॉलो कीजिए और उसे hard reset कर दीजिए फ़ोन को, ताकि आपकी फर्मवेयर जो है पूरी तरह से बैठ जाए और आपका मोबाइल जो है स्मूथ हो जाए। तो update होने के बाद कम आपको 15-20 सेकंड तक आपके ऑन ऑफ स्विच जो है आपको चार्ज रखनी होगी, उसके बाद ही फ़ोन जो है ऑन हो जाएगा। और हो सके तो चार्जिंग लो होगा तो चार्ज कर दीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें बतानी थी। तो hard reset ज़रूर कीजिए, hard reset करना बहुत ही ज़रूरी है update के बाद। तो दोस्तों 99% एंड 100% हो गया, तो आप अपना मोबाइल जो है डिस्कनेक्ट करके निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप यहाँ से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आगे भी ऐसे यूज़फुल ट्रिक जो मैं आपके लिए लाता रहूँगा, जो आपके और आपके दोस्तों के पैसे बचाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तो इस चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए। चलो थैंक यू.